गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में, जिसमें हम आज की पहली worksheet सॉल्व करेंगे। वर्कशीट्स फिर से आना शुरू हो गई हैं और आज आपकी पहली worksheet आई है। तो ये जो पहली worksheet आपकी आई है, सबसे पहले विज्ञान की worksheet है और विज्ञान की worksheet में जो टॉपिक है आज, वो एक रिवीजन का टॉपिक है, जिसमें हम तत्वों के प्रतीक और उनकी संयोजकता के बारे में पढ़ेंगे। तो तत्वों के प्रतीक आप सभी को पता है कि अलग-अलग तत्व जो होते हैं उनके कुछ प्रतीक होते हैं, जैसे हाइड्रोजन का प्रतीक होता है एच, सिल्वर यानी चांदी का प्रतीक होता है एजी, सोडियम यानी Na, पोटेशियम मतलब K, कॉपर Cu, मैग्नीशियम Mg। तो ये सभी अलग-अलग तत्वों के प्रतीक हैं। कक्षा नौवीं में आपने पढ़ा था कि धनायन और ऋणायन दो प्रकार के आयन होते हैं। इन धनायन और ऋणायनों के संयोजन से बने सूत्रों के बारे में आज हम अध्ययन करेंगे कि कैसे ये जब सूत्र बनते हैं, जैसे NaCl, CH3COOH, CuSO4, आप में से कईयों को लगता होगा कि ये सूत्र बनते कैसे हैं। तो ये सूत्र जो है ये संयोजकता के आधार पर बनते हैं। इस, इसका अध्ययन करने के लिए आपको ये जानने की आवश्यकता है कि इन आयनों के प्रतीक और संयोजकता क्या है। जब आपको ये प्रतीक लगेगा कि ये पता चलेगा कि इन अलग-अलग जो ये आयन हैं इनके क्या प्रतीक हैं, तो ही आप ये जान पाएंगे कि ये जो प्रतीक हैं इनका उपयोग कर किस प्रकार अलग-अलग फॉर्मूले जो होते हैं विज्ञान में वो बनते हैं। कुछ तत्व और आयन ऐसे भी हैं जिनके प्रतीक एक ही हैं लेकिन नाम अलग-अलग हैं, जैसे ऑक्सीजन और ऑक्साइड, सल्फर और सल्फाइड। अब ऑक्सीजन जो होता है वो ओ होता है, बट हम इसे फॉर्मूले में जब लिखते हैं तो इसको ऑक्सीजन नहीं लिखते बल्कि ऑक्साइड लिखते हैं। सल्फर को सल्फाइड लिखते हैं, नाइट्रोजन को नाइट्राइड लिखते हैं, क्लोरीन को, ब्रोमीन को और आयोडीन को क्लोराइड, ब्रोमाइड और आयोडाइड लिखते हैं। तो सरल शब्दों में Cl, लेकिन Cl को जब लिखा जाएगा तो लिखा जाएगा क्लोराइड। ये सभी आपके सामने सूत्र हैं। जैसे हाइड्रोजन है, अब इनके ऊपर इनकी कुछ संयोजकता होती है। संयोजकता का मतलब है इनके ऊपर कुछ चार्ज होता है, इनके ऊपर कुछ आवेश होता है। हाइड्रोजन का आवेश होता है प्लस वन, सिल्वर चांदी का आवेश प्लस वन, सोडियम का आवेश प्लस वन, कॉपर का आवेश प्लस वन प्लस टू, यानी कुछ परिस्थितियों में कॉपर प्लस वन का दिखाएगा आवेश और कुछ में प्लस टू का। मैग्नीशियम प्लस टू, ऐसे ही जिंक का प्लस टू, कैल्शियम का भी टू, आयरन का भी प्लस टू, एल्यूमिनियम का प्लस थ्री, ऑक्सीजन का माइनस टू। अब जिनका ये आवेश प्लस है इन्हें हम कहते हैं धनायन, क्योंकि ये धन यानी कि जमा वाले आयन बनाते हैं। और जिनका आवेश माइनस में है इन्हें हम कहते हैं ऋण आयन, यानी कि घनात्मक ऋणात्मक आवेश वाले आयन। अब सूत्रों का निर्माण किस प्रकार होता है? जब कभी दो आयन आपस में जुड़ते हैं तो फिर सूत्रों का निर्माण होता है। ये कुछ और आयन आपके सामने लिखे हैं, जैसे हाइड्रोक्साइड OH, तो इसका माइनस वन होता है। क्लोराइड जो कि क्लोरीन होता है लेकिन लिखा क्लोराइड जाता है, ये भी माइनस वन होता है। ब्रोमीन जैसे लिखा ब्रोमाइड जाता है, लिखा ब्रोमाइड जाता है, होता ये ब्रोमीन है, ये भी माइनस वन। आयोडाइड भी minus one, nitrate N O three भी minus one, nitrite N O two minus one, acetate C H three C O O ये भी minus one, bicarbonate H C O three ये भी माइनस वन, कार्बोनेट सिर्फ सी ओ थ्री ये माइनस टू, ऑक्साइड अभी बताया ही था आपको माइनस टू होता है, सल्फाइड माइनस टू होता है, नाइट्राइट माइनस थ्री होता है और phosphate P O four minus three होता है। अब सूत्र किस प्रकार लिखते हैं, सूत्र लिखने का तरीका यहाँ समझाया हुआ है। तो नियम ये कहता है कि सदैव जो धनात्मक आवेश वाला चिन्ह होता है उसको पहले लिखा जाता है और ऋणात्मक आवेश वाले को बाद में। जैसे अगर मुझे मैग्नीशियम क्लोराइड लिखना है तो सबसे पहले मैंने देखा कि मैग्नीशियम का सूत्र क्या है, तो मैं पहुंचा यहाँ पर और मैंने देखा कि मैग्नीशियम का जो सूत्र है वो है एम जी और इसका आवेश होता है जमा टू, तो मैंने एम जी लिख दिया और एम जी के ऊपर मैंने इसका दो आवेश लगा दिया। दूसरा है क्लोराइड, मैग्नीशियम क्लोराइड का सूत्र लिखना है, क्लोराइड है माइनस वन, तो सी एल लिखा और इसके ऊपर इसका एक लिख दिया। ये एक जो है ये चला जाएगा एम जी के नीचे और ये दो चला जाएगा सी एल के नीचे, और जो सूत्र बनेगा वो बनेगा M G C L two. ये हो जाएगा आपका रासायनिक सूत्र। तो ये रासायनिक सूत्र है जिसका आप उपयोग करेंगे। ऐसे ही कुछ और रासायनिक सूत्र देखते हैं किस प्रकार बनते हैं। वो कह रहा है सोडियम, अब प्रश्न देखते हैं, sodium, silver, chlorine, oxide, sulphide, calcium के प्रतीक और संयोजकता लिख दी है। तो सोडियम का होता है Na, और संयोजकता जमा एक। सिल्वर ए जी संयोजकता जमा एक। क्लोरीन सी एल संयोजकता घटा एक, ये लिखिए बिल्कुल आपके सामने, इसे क्लोराइड लिखा जाता है, माइनस एक इसकी संयोजकता होती है। सल्फाइड, ये लिखा है सल्फाइड, संयोजकता माइनस दो। ऑक्साइड, तो ऑक्साइड भी आपके सामने लिखा हुआ है, संयोजकता घटा दो। कैल्शियम, कैल्शियम का होता है सी ए और संयोजकता होती है जमा दो। तो इनके प्रतीक और संयोजकता हमने लिख ली है। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि अब निम्नलिखित यौगिकों के सूत्र लिखिए। अब जो नीचे ये यौगिक हैं, इन यौगिकों के सूत्र हमने लिखने हैं, तो इनके सूत्र लिख लेते हैं। सबसे पहला है कैल्शियम कार्बोनेट। कैल्शियम का सूत्र होता है सी ए और आवेश होता है दो जमा का, जमा लिखने की ज़रूरत नहीं है। कार्बोनेट का सूत्र होता है सी ओ थ्री और दो, जब दोनों के ही ऊपर दो है तो दो से दो कट जाएगा, सूत्र बन जाएगा सी ए सी ओ थ्री। ये हो गया सूत्र। दूसरा सूत्र हमें बनाना है जिंक सल्फेट। तो जिंक हमारे पास यहाँ पे लिखा है, ये रहा जिंक और आगे है सल्फेट। तो सल्फेट का सूत्र इसमें नहीं दे रखा, सल्फेट का सूत्र होता है एस ओ थ्री। तो लिख लेते हैं जिंक सल्फेट। जिंक का होता है जेड एन और सल्फेट का होता है एस ओ फोर। ये भी टू और ये भी टू, दो से दो कट जाएगा, सूत्र बनेगा Z N S O four. ये हो गया आपका जिंक सल्फेट। जिंक सल्फेट के बाद जो अगला है वो है एल्यूमिनियम सल्फेट। अब एल्यूमिनियम का सूत्र होता है ए एल थ्री और सल्फेट का होता है एस ओ फोर टू। तो टू जाएगा यहाँ नीचे, थ्री आ जाएगा यहाँ, सूत्र बन गया A L two S O four की तीन, ये तीन आ जाएगा बाहर, ये बन गया एल्यूमिनियम सल्फेट। अगला देखते हैं सिल्वर क्लोराइड। तो सिल्वर का सूत्र होता है A G one chloride C L one, दोनों ही वन है तो A G C L. Sodium carbonate, sodium का सूत्र होता है एन ए और कार्बोनेट का होता है C O three two, N A का वन होता है, तो ये यहाँ, ये यहाँ, ये बन जाएगा एन ए टू और सी ओ थ्री के नीचे तो एक ही है तो सी ओ थ्री ही आ जाएगा, कुछ और लिखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। अगला है पोटेशियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। पोटेशियम होता है के और वन, हाइड्रोजन कार्बोनेट होता है एच सी ओ थ्री, ये भी वन, ये बन गया यहाँ नीचे, ये बन गया यहाँ नीचे और बन गया के एच सी ओ थ्री। फिर है आयरन सल्फेट, आयरन मतलब एफ ई, एफ ई का होता है टू और सल्फेट मतलब एस ओ थ्री, इसका भी होता है टू। अब जब दोनों ही टू है तो टू से टू कट गया, फॉर्मूला बन गया F E S O three. अब कई बार क्या होता है कि फॉर्मूला एस ओ फोर भी बन सकता है। कैसे? जैसे सल्फेट का कई बार एस ओ फोर लिखा जाता है, तो एफ ई और S O four, S O four का टू, एफ ई का भी टू, टू से टू कैंसिल, फॉर्मूला बन गया F E S O four. ऐसे ही हमने जिंक का भी लिखा था, तो जिंक का भी Z N S O four बन सकता है। सल्फेट और सल्फाइट, इसका एक थोड़ा प्रॉब्लम होता है, थोड़ा अलग रहता है। फिर है कॉपर सल्फेट, तो कॉपर सल्फेट का फॉर्मूला देख लेते हैं, सी यू और S O four two two cancel, formula बन गया C U S O four.
ये हो गया कॉपर सल्फेट। तो सभी सूत्र हमने कर लिए हैं। आगे बढ़ते हैं। जो दूसरी worksheet है वो आज की, वो है हिंदी की worksheet. तो हिंदी की worksheet देख लेते हैं। हिंदी की worksheet में आज एक गद्यांश आया हुआ है और निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़िए और नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। गद्यांश है कि भरपेट मांस वही शेर खा सकता है जो अपने हाथ पांव हिलाता है, घर से बाहर निकलता है, दौड़ धूप करता है, कभी कभी बलवान हाथियों से भी लोहा लेने के लिए तैयार रहता है। इस दौड़ धूप का नाम है परिश्रम। इसी को उद्यम कहते हैं। पुरुषार्थ भी इसी का पर्यायवाची है। परिश्रम के साथ साथ ईमानदारी का होना भी आवश्यक है। सदा सोच समझकर उचित स्थान पर परिश्रम करना चाहिए, तभी परिश्रम सफल हो सकता है, वरना परिश्रम निष्फल हो जाता है। जीवन में परिश्रम से ही सफलता मिलती है, मन में केवल इच्छा कर लेने से नहीं। बड़े बड़े बड़ मेहनत बड़े पुरुष या व्यक्ति बनने की निशानी है। इसलिए विद्यार्थियों, तुम भी जीवन में कुछ करतब कर दिखाना चाहते हो तो परिश्रम रूपी लाठी का सहारा लो। चलिए अब देख लेते हैं प्रश्न इसमें दिए हुए। पहला प्रश्न है कि भरपेट मांस कौन सा शेर खा सकता है? तो आपको पता है, पहली ही लाइन में लिखा था कि भरपेट मांस वही शेर खा सकता है जो अपने हाथ पांव हिलाता है, घर से बाहर निकलता है, दौड़ धूप करता है, कभी कभी बलवान हाथियों से भी लोहा लेने के लिए तैयार रहता है। वही शेर भरपेट मांस खा सकता है। ये हमारा पहला उत्तर हो गया। अगला प्रश्न देखते हैं। गद्यांश में आए परिश्रम शब्द का पर्यायवाची ढूंढ कर लिखिए। तो परिश्रम की बात अगर की जाए तो लिखा था परिश्रम का पर्यायवाची होता है उद्यम। लिखा ना, इसका नाम परिश्रम है, इसे उद्यम भी कहते हैं। तो परिश्रम का पर्यायवाची हो गया उद्यम। आगे बढ़ते हैं। सोच समझकर उचित स्थान पर किया गया परिश्रम ही क्या करता है? सोच परिश्रम ही फल देता है, फल देता है। उचित स्थान पर किया गया परिश्रम। निष्फल शब्द का विलोम क्या होगा? निष्फल का विलोम होगा सफल। निष्फल मतलब जहां कोई फल ना मिले, और सफल मतलब जहां व्यक्ति सफल हो जाए। पांचवा प्रश्न है कि जीवन में कुछ करतब कर दिखाने के लिए किसका सहारा चाहिए? तो ये लिखा था कि जीवन में कुछ करतब कर दिखाना चाहते हो तो परिश्रम रूपी लाठी का सहारा लो। तो हमें जीवन में अगर कुछ कर दिखाना है तो उसके लिए परिश्रम रूपी लाठी का सहारा लेना पड़ेगा। तो हिंदी की worksheet के यही पाँच प्रश्न थे। आगे बढ़ते हैं आज की गणित की worksheet पर। और जो गणित का हमारा आज की worksheet है, जो आज का कार्यपत्रक है, वो है वास्तविक संख्याएँ। वास्तविक संख्याएँ क्या होती हैं? सह सह अभाज्य संख्याएँ संख्याएँ जिनमें उभयनिष्ठ गुणनफल केवल एक होता है। यानी कि ऐसी संख्या जैसे तीन, दो, पाँच, जिनके सिर्फ़ एक ही गुणनफल होता है, वो नंबर स्वयं, वो संख्या स्वयं और एक। ऐसे ही अपरिमेय संख्याएँ, वह संख्याएँ जो परिमेय नहीं है, अर्थात एक अपरिमेय संख्या को p बटे क्यू के रूप में व्यक्त नहीं किया जा सकता, जहाँ p और q पूर्णांक है, जैसे कि रूट दो, रूट तीन, रूट पाँच, ये सभी अपरिमेय संख्याएँ हैं। ठीक है, अब आता है एच सी एफ, बड़ी से बड़ी संख्या जो दी हुई अन्य संख्याओं को विभाजित करती है, और एल सी एम छोटी से छोटी संख्या जो कि दी हुई संख्याओं को, संख्याओं से विभाजित होती है। तो ये हमारा एल सी एम हो गया और ये हमारा एच सी एफ हो गया। आगे बढ़ते हैं, वो कह रहे हैं निम्न दशमलव निरूपण पर ध्यान दीजिए। अन अवसानी आवर्ती शांत और अन अवसानी अनावर्ती। देखिए जैसे एक बटा सात है तो एक बटा सात जो है वो अगर आप पॉइंट में इसको बदलेंगे तो वो कभी ख़त्म नहीं होगा। तीन बटा आठ को अगर बदलेंगे तो वो ख़त्म हो जाएगा। ऐसे ही रूट दो जो होता है उसको अगर आप लिखेंगे तो वो कभी ख़त्म नहीं होगा। जितनी भी परिमेय संख्याएँ होती हैं इनको अगर आप दशमलव में बदलेंगे तो ये दशमलव जो होते हैं वो अनअवसानी होते हैं, यानी कि वो अनअवसानी का मतलब होता है कि वो कभी ख़त्म नहीं होते। और इसी को सॉल्व करने के लिए विभाजन एल्गोरिथम भी दिया जाता है, जिसे हम यूक्लिड का विभाजन एल्गोरिथम कहते हैं। ये विभाजन एल्गोरिथम कहता है कि अगर 245 को 3 से भाग दिया जाए तो इक्यासी पे गुणा हो, ये, ये भाग होता है और हमारा जो शेष बचता है वो दो बचता है। तो इसको हम लिख सकते हैं, ये जो तीन है यहाँ पे वो है भाजक और जो इक्यासी आया है ये आया है भागफल, और जो दो बचा है हमारा ये बचा है शेषफल, जिसे इंग्लिश में रिमाइंडर भी कहते हैं। तो यही आगे बढ़ते हैं। विभाजन एल्गोरिथम कहता है कि भाज्य बराबर भाजक जब गुणा भागफल जमा शेषफल। इसे कहते हैं विभाजन एल्गोरिथम। अब पहला प्रश्न है कि 210 और 128 के लिए विभाजन एल्गोरिथम लिखिए। तो इसको लिखने के लिए हम एक काम करते हैं 128 से 210 को भाग कर देते हैं। तो 128 बटा एक घटा करता हूँ तो आ गया बयासी। तो हम लिखेंगे 128 गुणा एक जमा बयासी बराबर 210। बस मैंने भाज्य को इस बार दूसरी तरफ़ लिखा है, बाकी सब कुछ वही है। इस पर इस तरीके से सभी इस तरीके के क्वेश्चन सॉल्व होते हैं जिसमें हमारा विभाजन एल्गोरिथम लगता है। अगला है 112 और छियासी का एचसीएफ और एलसीएम ज्ञात कीजिए। तो निकाल लेते हैं 112 का। 112 पहले दो से जाएगा, दो पंजे दस, दो छः बारह, फिर दो से जाएगा, दो दूनी चार, दो अठे सोलह, फिर दो से जाएगा, दो एकम, दो छक्को आठ, फिर दो से जाएगा, दो सते, और फिर सात से जाएगा, सात एकम। ऐसे ही छियासी का भी निकाल लेते हैं, दो चकू दो तीन, अब इसके अलावा तिरालीस का तो कोई भागफल होता ही नहीं है, तो जब इसका कोई भागफल नहीं होता तो इसको आगे हम और भाग तो कर नहीं सकते। तो देखते हैं, अब पहले इसने पूछा कि इसका एलसीएम बताओ, तो एलसीएम हो जाएगा, एलसीएम बराबर दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा सात। जितने इसके भाजक हैं, जितने ये फैक्टर हैं, ये सारे फैक्टर आ जाएँगे, तो इसका एलसीएम आ जाएगा, ये ये सभी फैक्टर आ जाएँगे, तो इनका एलसीएम आ जाएगा। और एचसीएफ देखेंगे कि दोनों में सबसे बड़ा फैक्टर एक जैसा कौन सा है, तो एक ही है, यानी कि दो। और अब आपको दर्शाना है कि ये सही है या नहीं है, यानी 112 गुणा छियासी बराबर एलसीएम था दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो, दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो और गुणा सात। गुणा एच सी एफ़ था दो। अगर आप इनको गुणा करेंगे तो ये दो संख्याएँ हैं। सबसे पहले 112 को आपको गुणा करना पड़ेगा छियासी से और उत्तर आता है नौ छः तीन दो यहाँ से। और इन संख्याओं को गुणा करने पर आएगा यह है दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा सात गुणा दो। तो ये उत्तर आ जाएगा। आप दोनों साइड को दोनों साइड को सॉल्व करके देख लेंगे तो आपका उत्तर आपके सामने होगा। आगे पूछा गया है तीसरे प्रश्न में कि निम्न संख्याओं का दशमलव प्रसार किस प्रकार है। तो देखिए इसका दशमलव प्रसार जो है वो खत्म होगा और खत्म होने वाले को हम क्या कहते हैं, शांत, जो खत्म हो जाता है। तो ये जो दशमलव प्रसार इसका होगा वो शांत होगा और इसका अनअवसानी होगा क्योंकि ये खत्म नहीं होगा। ऐसे ही जो एक सौ चौंसठ ये है, ये भी अनअवसानी होगा, ये भी खत्म नहीं होगा। इसके अलावा संख्याओं का दशमलव निरूपण अनअवसानी कहलाता है। कौन सी संख्याओं का? अपरिमेय संख्याओं का। तो सभी अपरिमेय संख्याओं का दशमलव निरूपण अनअवसानी अनावर्ती होता है। आज की worksheet यहीं पे एंड होती है। आपसे कल फिर मिलेंगे कल की वर्कशीट्स के साथ। तब तक के लिए stay healthy and stay safe.